किसान भाइयों राम राम, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मौसम अपडेट के बारे में और आने वाले 21 और 22 जनवरी को बारिश की संभावनाएं किस प्रकार से हनुमानगढ़ जिले के अंदर बनी रहेगी, इसके बारे में आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज है 18 जनवरी। 18 जनवरी को न्यूनतम तापमान है जो 5.5 डिग्री सेल्सियस है, अधिकतम 16.3 डिग्री है। तो मौसम पूर्वानुमान के अनुसार जिला हनुमानगढ़ में 20 जनवरी तक शुष्क मौसम का अनुमान है। पाँच दिनों में पाँच दिनों तक अधिकतम तापमान सोलह जीरो से इक्कीस डिग्री सेल्सियस है और न्यूनतम तापमान है जो छः पॉइंट जीरो से बारह पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। सापेक्ष आर्द्रता की बात करें तो सापेक्ष आर्द्रता अट्ठाईस पॉइंट इक्यानवे प्रतिशत है। हवा की औसत गति की बात करें तो हवा की औसत गति तीन पॉइंट जीरो से चौबीस पॉइंट जीरो किमी प्रति घंटे की हो सकती है। 21 और 22 जनवरी को बादल छाए रहने के साथ साथ परिवर्तनशील मौसम की आशंका है। 21 और 22 जनवरी को पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से क्षेत्र में लगभग जगहों पर मेघ गर्जन तथा 30 से 40 किमी प्रति घंटा हवा के साथ हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। 22 जनवरी तक दिन और रात के तापमान में 2 से 3 डिग्री की बढ़ोतरी तथा 23 जनवरी को पुनः घने कोहरे के साथ सर्दी बढ़ने और तापमान में कमी हो सकती है। तो इस प्रकार से संभावित मौसम को देखते हुए किसान भाई 22 जनवरी तक खेत में सिंचाई और छिड़काव कार्य रोक सकते हैं। पशुओं के लिए चारा और मंडी में खुले में पड़े अनाज को सुरक्षित स्थान पर रखें या ढककर रखें। मौसम इकाई कृषि विभाग के अंदर संगरिया की आपको जानकारी दी गई है। तो जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद। आपको इसी प्रकार से हमारे चैनल पर जानकारी मंडी भाव से संबंधित और मौसम अपडेट से संबंधित जानकारी मिलती रहती है।